नमस्कार, आज इस Video में हम kutaj के बारे में पढ़ेंगे, जिसके जो रचनाकार हैं वो हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। और हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने अपनी इस रचना के माध्यम से हिमालय पर्वत की ऊंचाई पर सूखी शिलाओं के बीच उगने वाले एक जंगली फूल के बारे में हमें यह बताया है। और इसी फूल की प्रकृति पर यह निबंध kutaj लिखा गया है। किस तरीके से ये इतने अभावों में वहाँ और इतनी कठिनाइयों के साथ वहाँ रह रहा होता है और उसके बाद भी ये वहाँ डटकर खड़ा रहता है, घबराता नहीं है। और आगे हजारी प्रसाद जी ये भी कहते हैं कि kutaj में ना कोई विशेष सौंदर्य होता है, ना कोई सुगंध होती है, फिर भी लेखक ने यहाँ पर उसमें मानव के लिए एक संदेश पाया। तो आइए अब हम पाठ की ओर बढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि ये पाठ है क्या और kutaj के बारे में यहाँ क्यों बताया गया है। साथ ही साथ मैं ये कहना चाहूँगी कि वीडियो को अच्छी तरीके से समझने के लिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। साथ ही साथ वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए व बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलिए, ताकि आगे आने वाले वीडियोज़ के अपडेट सबसे पहले आपको मिले। तो पाठ कुछ इस प्रकार शुरू होता है कि सबसे पहले जो यहाँ लेखक है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, इस पाठ के माध्यम से मैंने जैसा कि आपको पहले भी बताया कि हिमालय पर्वत के जो दुर्गम रास्तों और ऐसे वातावरण में जहाँ रहना भी इम्पॉसिबल है, मुश्किल है, ऐसे वातावरण में ये kutaj जो फूल है वहाँ रहता है। और इसी के बारे में, इसी के माध्यम से लेखक ने यहाँ एक संदेश देने का प्रयास किया है। और पहला जो अंश है वो हिमालय पर्वत के बारे में ही शुरू होता है कि इस पाठ में लेखक शिवालिक पर्वत श्रृंखला पर, यानी शिवालिक जो पर्वत श्रृंखला है हिमालय की, उस पर उगने वाले kutaj वृक्ष के बारे में बताया है। कहा जाता है कि पर्वत शोभा के, के घर होते हैं, यानी जो पर्वत होते हैं वो शोभा बढ़ाते हैं। हिमालय को तो पृथ्वी का मानदंड कहा जाता है और जो हिमालय पर्वत है उसको पृथ्वी की जो पहचान है वो हिमालय पर्वत से ही है। लोग इसे शिवालिक श्रृंखला भी, यानी हिमालय पर्वत श्रृंखला को शिवालिक यानी शिवा जो भगवान है, शिव भगवान, उसकी पर्वत श्रृंखला भी कहते हैं। शिवालिक या शिव की जटाजूट का निचला हिस्सा होता है, यानी यहाँ शिवालिक का मतलब भी बताया गया है कि शिवालिक का अर्थ है कि शिव की जटाजूट, यानी शिव के जो बाल है, जटाजूट है, उनका जो निचला निचला हिस्सा होता है उसको शिवालिक कहा जाता है। संपूर्ण हिमालय को देखकर समाधिस्थ महादेव की मूर्ति स्पष्ट होती है, यानी हिमालय का नाम लेते ही और हमें ऑटोमेटिक है कि हमें ईश्वर शिव की याद आने लगते हैं। शिव की प्रतिमा जो मूर्ति है हमारी आंखों के सामने स्पष्ट हो जाती है। यहाँ की काली काली चट्टानों और उनके बीच की शुष्कता को सहकर भी कुछ ठिकने से दरखस्त गर्मी की भयंकर मार को झेल कर जी रहे हैं। और यहाँ बताया गया है कि इसी पर्वत पे जो काले काले जो चट्टाने हैं उनकी जो शुष्कता है यानी जो रूखापन है उसको सहकर भी कुछ ठिकने जो पौधे हैं वो भयंकर गर्मी को झेल कर भी वहाँ पर जी रहे हैं। ऊपर से ये वृक्ष बेहया है। बेहया यहाँ क्यों कहा गया है इन वृक्षों को? क्योंकि बेहया यानी एक तरीके से बेशर्म भी कह सकते हैं कि इनको इन चीज़ों का कोई असर नहीं होता, मस्त मौला ये प्रतीत होते हैं, यानी अपनी मर्ज़ी से जीने वाले। पर ये पत्थरों की छाती को फाड़ कर गहरी खाइयों से अपना भोग्य खींच ही लेते हैं। यानी जो नॉर्मल पौधा होगा, जो नॉर्मल प्लांट होगा, अगर हम घर में पौधे लगाते हैं तो हम उसको पानी देंगे तो वो ठीक रहेगा, तो उसको भोजन मिलेगा, तो वो प्रॉपर उसके अंदर मॉइस्चर बना रहेगा, नमी बनी रहेगी। लेकिन ये जो ये हिमालय पर्वत पर उगने वाला जो वृक्ष है, जो kutaj फूल है, इतना ढीठ, इतना बेहया, इतना तो मौला है कि ये इतने कठोर पर्वतों के अंदर से भी किस तरीके से अपने लिए भोजन ग्रहण कर लेता है। ये वृक्ष मुस्कुराते रहते हैं। यानी इसका मतलब इस लेखक के एक मैसेज देना चाह रहे हैं, एक संदेश देना चाह रहे हैं कि इतनी कठिनाइयों के बावजूद भी जहाँ खड़ा रहना मुश्किल है, जहाँ खाने को कुछ भी नहीं है, फिर भी ये मस्त मौला हैं और मुस्कुराते रहते हैं। और इन्हीं में से, इन सारे वृक्षों में से एक और ठिगना सा पेड़ है। लेखक इसी का नाम याद करने की यहाँ हज़ारी प्रसाद जी कोशिश कर रहे हैं, पर काफ़ी देर तक उन्हें उसका नाम याद नहीं आता। तो अभी तक हम हिमालय पर्वत की बात कर रहे थे और उस हिमालय पर्वत में उगने वाले kutaj वृक्ष की बात कर रहे थे। अब यहाँ बात करते हैं नाम की, कि जो लेखक है उस उनको जो है इस पौधे का, इस फूल का नाम याद नहीं आ रहा था। तो ऑब्वियस है हमें नाम मालूम होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम किसी फेमस पर्सनालिटी या किसी प्रसिद्ध व्यक्ति की बात करते हैं, मान लीजिए हम हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की बात करते हैं, तो जो इंसान है अपने नाम की वजह से नहीं, अपने कर्मों की वजह से, अपने कार्यों की वजह से जाना जाता है। संसार में बहुत से नरेंद्र होंगे, ठीक है, बहुत से लोग होंगे जिनका नाम नरेंद्र होगा, मे भी हो सकता है नरेंद्र मोदी भी हो, तो वो सिर्फ नरेंद्र नाम होने से वो नरेंद्र मोदी नहीं बन जाएंगे। नरेंद्र मोदी सुनते हमें उनके काम याद आने लगते हैं, हमें उनके गुण याद आने लगते हैं, वो क्या हैं, क्या उनके अंदर क्वालिटीज़ है, वो हमें याद आती है। ठीक है, तो यहाँ पर नाम होना ही सब कुछ नहीं होता, हमें इंसान की जो बखूबी है, जो उसके गुण हैं, जो उसके अंदर की क्षमता है, उससे हमें इंसान की पहचान होती है। तो यहाँ पे लेखक यही कहते हैं कि नाम तो चाहे तुम हज़ारों रख दो किसी चीज़ के, लेकिन उस इंसान की पहचान तो समाज की स्वीकृति मिली हो और इतिहास द्वारा प्रमाणित हो, जो लोगों के दिल में रचा बसा हो, ऐसा ही होना चाहिए। अभी तक हम नाम की चर्चा कर रहे थे, आगे हम देखते हैं कि अचानक से जो लेखक है उसको याद आता है कि इस ठिगने से वृक्ष का भी अपना एक संस्कृत में महत्व रह चुका है। उन्हें एक इंसिडेंट याद आता है कि जब कालिदास ने मेघ यक्ष द्वारा मेघ अभ्यर्थना कराते समय kutaj वृक्षों की अंजलि दिलाई थी, यानी जब कालिदास थे और उन्हें मेघों को अभ्यर्थना उनकी करनी थी और उनको मतलब एक तरीके से उनको याद करना था, तो उस दौरान क्या था, उनको अर्पण करना था, तो उनको वहाँ पर कोई आसपास फूल नहीं दिखे उनको चढ़ाने के लिए, तो उस दौरान उन्होंने उसी kutaj जो फूल था उससे उनका अभिषेक किया, मतलब उससे उनको अर्पित किया। यानी ये जो फूल है ये अपनी एक विशेष महत्व उस दौरान रखता है, लेकिन उस समय भी इसको कोई वो मान वो सम्मान नहीं मिला जो इसको मिलना चाहिए था। आगे जो लेखक है वो बताते हैं कि कुट, kutaj और कुटनी, इन तीनों शब्दों के क्या अर्थ है, इनका शाब्दिक अर्थ क्या है। कि kutaj बताते हैं कि कुट घड़े को भी कहा जाता है, घर को भी कहा जाता है। कहा जाता है कि घड़े से उत्पन्न होने के कारण जो अगस्त्य मुनि थे उनको kutaj कहा जाता था। यानी पुराने समय में जो एक ऋषि मुनि थे अगस्त्य मुनि, वो घड़े में पैदा हुए थे, घड़े में जन्मे थे, जिसकी वजह से उन्हें kutaj भी कहा जाता था। संस्कृत में कुटिहारिका और कुटिकारिका दासी को कहते हैं, और एक जरा गलत ढंग की दासी कुटनी कहलाती है, यानी जो गलत काम कर देती है दासी, जो काम अपना सही तरीके से नहीं करती, उसको भी कुटनी कह देते। तो कुट का मतलब हमें पता चल गया घड़े को कहा जाता है या घर को। तो ऑब्वियसली अगस्त्य मुनि का जो जन्म था वो घड़े में हुआ था, वो उनका घर हो गया, तो उनको kutaj कहा जाता था, ठीक है। और कुटनी उसको कहा जाता है जो गलत ढंग से, दास दासी आप लोग जानते ही हैं, तो ऐसी दासी जो गलत ढंग से काम करती है, यानी अपना काम सही तरीके से नहीं करती। तो ये तीनों शब्दों के शाब्दिक अर्थ हमें पता चल गए, कुट, kutaj और कुटनी। संस्कृत में उसकी गलतियों को मुखर बनाने के लिए कुटनी कह दिया जाता था, और उसकी गलतियों को याद दिलाने के लिए, उसको मुखर बनाने, इम्पोर्टेंट दिखाने के लिए उसको कुटनी कह दिया जाता था। अब हम बात करेंगे इस फूल के अपराजेय जीवन शक्ति की। अपराजेय जीवन शक्ति यानी ऐसी जीने की शक्ति जो कभी हारे ना। जैसे कि हम ऊपर उदाहरण के माध्यम से जान ही चुके हैं कि जो kutaj पौधा है, ये जो kutaj फूल है, कि कैसी विषम परिस्थितियों में भी रहकर भी ये डटकर खड़ा रहता है, अपनी परेशानियों से हारता नहीं है, यानी अपराजय, जो कभी ना हारे। तो kutaj का पौधा नाम और रूप दोनों में अपराजय जीवन शक्ति की घोषणा करता है, यानी उसका नाम भी उसके जैसा है और साथ ही साथ उसका रूप भी, उसके गुण भी ऐसे हैं जो उसके नाम को एक्सप्लेन कर देते हैं।
इसकी शोभा जो है मन को मोहने वाली है, मादक है। ये भयंकर गर्मी की लू के थपेड़े खाकर भी हरा भरा रहता है। यानी देखिए, यहाँ एक संदेश देने की कोशिश की जा रही है लेखक द्वारा कि किस प्रकार एक पौधा जो है, छोटा सा नाजुक सा जो पौधा है, जो दिखने में भी खूबसूरत है, लेकिन उसके फूल जो है सफ़ेद रंग के हैं और कितनी परेशानियों के बाद, गर्मी में लू बर्दाश्त करने के बाद भी वो वहाँ पर डटकर खड़े रहते हैं, जिस पे यहाँ, जहाँ पर इनको यहाँ भोजन भी आसानी से, सरलता से नहीं मिलता है। तो ये जो संदेश है लेखक अपने इस उदाहरण के माध्यम से लोगों के अंदर पहुंचाना चाहते हैं कि हमें जीवन की कठिनाइयों से, परेशानियों से घबराना नहीं है, हमें निरंतर आगे बढ़ते रहना है, हमें जीवन की परेशानियों से थपेड़े खाकर भी वहीं डटकर खड़े रहना है और हमें निरंतर आगे बढ़ने का प्रयास करना है। जब हिमालय से निकलने वाली नदी अपना रास्ता खोज रही होती है, तब चट्टानों की उबड़ खाबड़ सूखी नीरस, नीरस यानी जिसमें कोई रस ना हो, भूमि पर kutaj आसन मारे बैठा दिखाई देता है। यह पाताल की छाती चीर कर भी अपना प्राप्य वसूल करता है और भोग्य खींच लेता है। यानी पाताल की छाती यानी जहाँ इतने बड़े बड़े कठोर पर्वत हैं, उन पाषाण हैं, उसमें से भी अपने लिए कहीं ना कहीं से कोई ना कोई रस निकाल लेता है, अपने लिए जो चाहिए वो प्राप्त कर लेता है और अपने लिए भोजन ग्रहण कर लेता है। ऐसी विषम परिस्थितियों में भी इसका जीवन, इसकी जीवन शक्ति का पार नहीं पाया जा सकता, पार नहीं पाया जा सकता, यानी कोई कंपैरिजन नहीं है, कोई तुलना इसकी नहीं कर सकता जितना ये झेलता है। आगे हम बढ़ते हैं कि kutaj के जीवन से हमें क्या सीख मिलती है। तो जो kutaj है उसके जीवन से हमें यही सीख मिलती है कि जीना भी एक कला है, जीने का तरीका आना चाहिए। संसार अपने मतलब के लिए जी रहा है, सब सेल्फिश है, सब सेल्फिश है, सब सेल्फिश है। आप कितना ही बोलो नहीं मैं नहीं हूँ, मैं मतलब ही नहीं हूँ, कितना ही कोई कित-, बोले, बट एक पॉइंट ऐसा आता है वो अपनी सेल्फिशनेस दिखाता है। और ये कोई बुरी बात नहीं है, सब अपने मतलब के लिए जीते हैं, पर कई बार हमें अपनी इंसानियत को भी दिखाना ज़रूरी होता है, जहाँ सिर्फ हमें अपने बारे में नहीं सोचना होता। तो लेखक यहाँ यही कहते हैं कि जीवन जो है सब मतलब ही मतलब ही है, मतलब के लिए जिए जा रहे हैं, दिखाने के लिए देशों के उद्धार का नारा लगाते हैं, दिखावे के लिए हम देश का भला चाहते हैं, साहित्य और कला की महिमा गाई जाती है, पर सब झूठ है। और आगे लेखक kutaj के माध्यम से बहुत सी चीज़ों पर व्यंग्य यहाँ करता है कि लोग जो है मतलब के लिए जी रहे हैं, देश के उद्धार के लिए नारे लगाते हैं और साहित्य और कला की महिमा गाई जाती है, पर ये सब झूठ है, ये सब दिखावा है, सभी कोई इसके लिए अपना स्वार्थ सिद्ध करना चाहता है। लेखक का कहना है कि व्यक्ति की आत्मा केवल व्यक्ति तक सीमित नहीं है, वह व्यापक है।
यानी लेखक कहता है कि जो व्यक्ति की आत्मा है वो सिर्फ उसकी नहीं है, वो सबके लिए है। उसको अपने को सबके लिए न्यौछावर कर देना चाहिए। कुटज क्या केवल जीत, आगे जो लेखक है वो प्रश्न करते हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कि कुटज का, कुटज जो है वो केवल जीता है, सिर्फ उसको जीना है तो वो क्या सिर्फ इसलिए डट कर खड़ा रहता है? वह आत्मसम्मानी है, उसके अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट है, अपनी वो आत्मसम्मान को बचाए रखता है। वो अपने उद्देश्यों को साधने के लिए कि जैसे उसको खुद को भोजन ग्रहण करना है या उसको इन कठिनाइयों परेशानियों से परेश-, वो परेशान हो चुका है जीवन में, तो किसी और के द्वार पर नहीं जाता, तो वह किसी के द्वार पर भीख मांगने नहीं जाता, वह नीति धर्म का उपदेश नहीं देता फिरता, वह किसी की चापलूसी नहीं करता, वह बगले नहीं झांकता, वो वेट नहीं करता कि मेरे लिए कोई कुछ करेगा। ठीक है, तो इंसान को भी कुटज जैसा बनना चाहिए, इंसान को भी कुटज की तरह सेल्फ डिपेंडेंट होना चाहिए, अपने लिए खड़ा होना चाहिए, विषम परिस्थितियों से नहीं घबराना चाहिए। वह तो यह संदेश देता है कि चाहे सुख हो या दुख हो, सोल्लास ग्रहण करो, उसको खुशी के साथ ग्रहण करो, शान के साथ जियो, हार मत मानो। अगर आपकी ज़िंदगी में सुख है तो उसको खुशी से जियो, दुख है तो भी उसको खुशी से जियो। ऐसा व्यक्ति निश्चय ही विशाल हृदय होगा और ऐसा व्यक्ति जो सुख और दुख दोनों को खुशी से अपनाएगा वो बहुत बड़े हृदय का होगा। पता नहीं कुटज को ऐसी निर्भीक जीवन दृष्टि कहाँ से मिली और ऐसा जीवन जीने का तरीका, कभी लेखक कहते हैं कि पता नहीं कुटज को ये कहाँ से मिला। जो ये समझता है कि वह दूसरों का उपकार कर रहा है वह अबोध है, और जो समझता है वह दूसरों का उपकार कर रहा है वह मूर्ख है। और जो सुख है उसका अभिमान भी गलत है। दुख सुख हमारे मन के वहम है, हमें पता हमें क्या चाहिए तो वो हमारे लिए मिल गया तो वो हमारे लिए सुख है, और जो हमें चाहिए अगर वो नहीं मिला तो वो हमारे लिए दुख है। तो ये सुख और दुख भी मन का वहम है, ये हमारी इच्छाओं पे डिपेंड करते हैं। हमारी इच्छाएं पूरी होती रहेंगी तो वो हमारे लिए सुख की घड़ियाँ हैं, और हमारी इच्छाएं पूरी नहीं होती तो वो हमारे लिए दुख की घड़ियाँ हैं। यहाँ परवश होना अर्थ है खुशामद करना, यानी जिनका मन वश में है वह सुखी है, जिनका मन परवश है वह दुखी। और जिनका जो मन है वो कंट्रोल में है तो वो सुखी रहेंगे। उनको पता है अपनी इच्छाओं को किस तरीके से दबाना है, किस तरीके से अपनी इच्छाओं पे कंट्रोल पाना है, तो वो व्यक्ति सुखी है। और जो अपनी इच्छाओं को, अभिलाषाओं को नहीं दबा सकता वो सदैव दुखी रहेगा। परवश का अर्थ ना अर्थ होता है खुशामद करना, यानी अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए चापलूसी करना, किसी की जी हुजूरी करना, दांत निपोड़ना, यानी अपना काम निकलवाना। जिसका मन वश में नहीं होता वो दूसरों को फंसाने के लिए जाल बिछाता है, और जिसको अपने पे कंट्रोल नहीं होता वो अपने काम को पूरा करने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। Kutaj इन्हीं सभी मिथ्याचारों से मुक्त है। Kutaj इन सभी आडंबरों से, इन सभी दिखावों से मुक्त है। वह वैरागी है, उस वो कोई सांसारिक मोह माया में नहीं फंसा हुआ है। वह राजा जनक की तरह संसार में रहकर भी संपूर्ण भोगों को भोग कर भी उनसे मुक्त है। Kutaj अपने मन पर सवारी करता है, मन को अपने ऊपर सवार नहीं होने देता। Kutaj धन्य है। और आगे जो लेखक है वो कहते हैं कि Kutaj अपने मन पे सवार करता है, मन को अपने ऊपर सवारी करने नहीं देता। जिसने अपना मन कंट्रोल कर लिया, जिसने अपने मन पे काबू पा लिया, वो ज़िंदगी में कभी भी किसी चीज़ के लिए दुखी नहीं होगा। उसको पता है सुख और दुख की असली परिभाषा क्या है। तो इस तरीके से जो पाठ है यहाँ समाप्त होता है। आशा करती हूँ पाठ बहुत अच्छे से समझ आया होगा। इसमें Kutaj के माध्यम से जो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं उन्होंने एक संदेश देना चाहे कि इंसान को Kutaj के जैसा जीवन जीना चाहिए, विषम परिस्थितियों से भी नहीं घबराना चाहिए, परेशानियों का डटकर सामना करना चाहिए और अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए उसको चापलूस नहीं बनना चाहिए, उसको अपने पे सेल्फ डिपेंडेंट होना चाहिए, उसका मन अपने काबू में होना चाहिए। तो ये बहुत से पॉइंट्स हैं, आप इस पाठ के माध्यम से यहाँ समझ सकते हैं और पाठ आपको क्लियर होगा। अब हम बिना किसी देरी के इस पाठ के प्रश्नोत्तरों की ओर बढ़ेंगे। तो अब इस Video में मैं आपके साथ कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो है चर्चा करने जा रही हूँ। मैं सारे प्रश्न उत्तर यहाँ चर्चा नहीं करूँगी, मैं सिर्फ जो ऐसे प्रश्न हैं जिनको अगर आपने प्रिपेयर कर लिया, अच्छे से समझ लिया, तो आपको पाठ का सार भी अगर क्लियर है तो कहीं से भी कोई प्रश्न आ जाए आप बड़ी सरलता से प्रश्नों के उत्तर दे सकते हैं। तो पहला प्रश्न है कि Kutaj को गाड़े का साथी क्यों कहा गया है? Kutaj को गाड़े का साथी इसलिए कहा गया है क्योंकि वह मुसीबत में काम आया। गाड़े का साथी यानी मुसीबत के समय वो काम आया। कालिदास ने आषाढ़ मास के प्रथम दिन जब यक्ष को रामगिरी पर्वत पर मेघ की अभ्यर्थना करने के लिए भेजा, तब उसे कोई और ताज़े फूल नहीं मिले तो उसे ताज़े Kutaj फूलों की अंजलि देकर संतोष करना पड़ा। ये हम पाठ के सार में भी समझ चुके हैं। तो इस तरीके से बुरे समय में जो Kutaj था वो काम आया। प्रश्न दो है, नाम क्यों बड़ा है? लेखक के विचार अपने शब्दों में लिखिए। ये भी हम पाठ के सार में समझ चुके हैं कि इसमें यही बात की गई थी कि हम किसी को नाम से नहीं पहचानते, उसके गुणों से पहचानते हैं। जैसे कि मैंने नरेंद्र मोदी जी का भी उदाहरण दिया था कि देश में बहुत से नरेंद्र मोदी होंगे, लेकिन जो नरेंद्र मोदी हैं वो अपने गुणों की वजह से जाने जाते हैं। तो नाम भी अपनी एक महत्वपूर्ण जगह रखता है, लेकिन गुणों के साथ होना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि नाम तो रखने को हम सौ नाम भी रख सकते हैं, लेकिन उस इंसान की, उस पर्टिकुलर इंसान की पहचान उसके गुणों से, उसकी क्षमताओं से होती है। और जो समाज में उसको स्वीकृति मिली है, जो उसका इतिहास रह चुका है, जो लोगों के चित्त में रच बस चुका है, उन चीज़ों को ध्यान में रखकर नाम ज़रूरी है। अगला है कुट, kutaj और कुटनी शब्दों का विश्लेषण कर उनमें आपसी संबंध स्थापित कीजिए। कुट शब्द हम जान ही चुके हैं, घड़े के लिए आता है और घर के लिए भी। घड़े से उत्पन्न होने के कारण जो अगस्त्य मुनि थे उनको kutaj कहा गया है कि कुट प्लस ज घड़े से उत्पन्न। और जो एक गलत दस ढंग की दासी होती है, जो गलत तरीके से काम करती है, उसको कुटनी कहा जाता है। अगला, मैं दोबारा कह रही हूँ, मैं सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ, मैं सारे प्रश्न नहीं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। तो तीसरे के बाद डायरेक्ट हम पांचवें प्रश्न पे आते हैं। kutaj हम सभी को क्या संदेश देता है? टिप्पणी लीजिए। kutaj हमें यही संदेश देता है कि कठिन परिस्थितियों में भी जीना सीखना है। सामान्य परिस्थितियों में जो सभी जी लेते हैं वह विषम परिस्थितियों में जीना वास्तविक जीना होता है, क्योंकि नॉर्मल सिचुएशन में तो हर कोई अपने जीवन को जी लेगा, लेकिन परेशानियों में जो जी लेता है वही असला असली जीवन होता है। वह हमें संदेश देता है कि रस का स्रोत जहाँ कहीं भी हो वहीं से उसे खींचकर बाहर लाओ। जिस तरीके से kutaj जो है उसके पास डायरेक्ट पानी नहीं आता, लेकिन किसी न किसी तरीके से वो अपने लिए सोर्स इकट्ठा कर ही लेता है, तो हमें भी ऐसा करना चाहिए। जिस प्रकार वह कठोर पाषाण को भेद कर पाताल की छाती चीर कर अपने भोग्य का संग्रह करता है, उसी प्रकार हम सभी को अपने भोग्य का संग्रह करना चाहिए। हमें अपने प्राप्य को छोड़ना नहीं चाहिए। प्रकृति से या मनुष्य के जहाँ से भी हमें अपनी जीवन शक्ति को पाना। प्रश्न सात है, kutaj क्या केवल जी रहा है? लेखक ने यहाँ प्रश्न किया था। लेखक ने यह प्रश्न उठाकर किन मानवीय कमजोरियों पर टिप्पणी की है? kutaj क्या केवल जी रहा है? लेखक ने यह प्रश्न उठाकर अनेक मानवीय कमजोरियों पर टिप्पणी की है। kutaj केवल जीता नहीं है, शान से और स्वाभिमान पूर्वक जीता है। यानी सिर्फ वो ये नहीं कि वो पैदा हो गया है तो उसको जीना अपने लाइफ को आगे तक चलाना है, नहीं, वो शान से जीता है, पूरे आत्मसम्मान के साथ जीता है। केवल जीने से यह ध्वनित होता है कि वह विवशता पूर्वक जी रहा है, कि मतलब जीवन उसको मिला तो जीना है, जबकि वास्तविकता इसके उलट है। वह अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति के बलबूते पे जीता है, क्योंकि अगर वो स्ट्रगल नहीं करेगा, वो मेहनत नहीं करेगा तो जीवन में सफ़र नहीं कर पाएगा। इस प्रश्न से मानव स्वभाव की इस कमजोरी पर प्रकाश पड़ता है कि अनेक व्यक्ति किसी न किसी विवशता वश जी रहे हैं, उन्हें जिजीविषा शक्ति का अभाव है। यानी कुछ लोगों के अंदर जीने की जो शक्ति है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है या ना के बराबर है। क्योंकि आज कल आप लोग भी देखते हैं या न्यूज़ वगैरह में भी बहुत सुनते हैं, खासकर बॉलीवुड वगैरह में, या नॉर्मल भी कुछ ऐसा होता है कि कोई बच्चा, अभी थोड़े दिन पहले एक न्यूज़ भी आई थी कि वो जो रेसलर की, मुझे एग्जैक्ट नाम याद नहीं आ रहा, तो वो एक मार्क से रह गई तो मतलब उसने सुसाइड अटेम्प्ट कर ली या डिप्रेशन के शिकार है। तो वो जीने की जो शक्ति है वो इंसान के अंदर ख़त्म हो चुकी है। आपकी लाइफ एक नंबर पे नहीं डिपेंड करती। ठीक है, आपने सारी ज़िंदगी स्ट्रगल किया, आप छोटे हो तब से आप मेहनत कर रहे हो, कुछ करना चाहते हो, कुछ बनना चाहते हो, पर एक नंबर की वजह से आपने जो बीस पच्चीस साल अपने ऊपर लगाए हैं, जो मेहनत आपने की है, वो आपने एक क्षण में नष्ट कर लिया। तो ये जो शक्ति है ये दिन पर दिन ख़त्म होती जा रही है।
वे जैसे तैसे करके जी रहे हैं, उनमें संघर्ष का अभाव है, वो मेहनत नहीं करना चाहते, वो लड़ना नहीं चाहते, वह अपना प्राप्य जो उनके लिए है वो उसको वसूल करना नहीं चाहते, वह कठिन परिस्थितियों को टकरा कर घबरा जाते हैं और इसके बीच जीवन में उल्लास नहीं है, वह हार हारे मन से जी रहे हैं, उन्हें इस प्रवृत्ति को त्यागना होगा। और जो मैक्सिमम मैं आप सभी स्टूडेंट से भी कहती हूँ, कभी भी किसी भी आपका I agree आपका सारी ज़िंदगी कोई सपना आ रहा है या कुछ भी अगर वो फुलफिल नहीं हो पाता तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपने जीवन को नष्ट कर लो या आपका जीवन वहीं ख़त्म हो गया। जीवन में बहुत सी चीज़ें हैं, ईश्वर ने आपको इंसानी शरीर दिया है तो कुछ ना कुछ मोटिव होगा, उन्होंने भी कुछ ना कुछ सोचकर आपको बनाया होगा। तो हमें अपने जीवन को सुरक्षित रखना है, बचा के रखना है, पॉजिटिव रहना है और अपने लक्ष्य को निरंतर प्रयास पाते रहने की निरंतर कोशिश करती रहनी है। आशा करती हूँ प्रश्न आपको बड़ी आसानी से समझ आया होगा। प्रश्न नौ की ओर बढ़ते हैं। अंतिम इम्पॉर्टेंट महत्वपूर्ण प्रश्न है कि kutaj पाठ के आधार पर सिद्ध कीजिए कि दुख और सुख तो मन के विकल्प हैं। कि मैंने जैसा कि पहले भी बताया था कि दुख और सुख दोनों मन के वहम है। अगर आपकी इच्छाएं पूरी होती रहेंगी, आप कुछ इच्छाएं रखते हैं तो वो आपके लिए आपका सुख होगा, अगर वो इच्छा पूरी नहीं हो पाती तो वो आपका दुख, आपके दुख का कारण बन जाएगा। फिर ऐसे में आप डिप्रेस रहने लग जाओगे, आप टेंशन में आ जाओगे, कुछ लोगों के उससे बाहर आ जाएंगे। तो ये हमें एक्सप्लेन करना है कि ये हमारे ऑप्शंस हैं जो हमने हमारे जीवन में रख रखे हैं कि हमें ये वाला ऑप्शन नहीं चाहिए, हमें सिर्फ ये वाला ऑप्शन चाहिए। ये सब ने माइंड सेट कर रखा है कि हमें दुख नहीं चाहिए, हमें सिर्फ सुख चाहिए। हमें जो चाहिए वो हमें चाहिए तो हम सुखी हैं, हमें जो चाहिए वो हमें नहीं मिल रहा तो इट मीन्स हम दुखी हैं। तो इसको वो सुख के रूप में पाने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते हैं, वो चाटुकारिता कर सकते हैं, वो किसी के पैर भी पड़ सकते हैं, यानी वो किसी भी लेवल को क्रॉस करने को तैयार हैं। तो इस तरीके से इस पाठ के जो इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं, जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, वो भी मैंने आपके साथ यहाँ चर्चा कर ली है। आशा करती हूँ पाठ बहुत अच्छे से समझ आया होगा। और उसके बाद भी अगर आपको कोई दिक्कत या परेशानी हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट ज़रूर करें। class 12 की सारी वीडियोस मैं अपलोड करती जा रही हूँ, कुछ रह रही हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलिए, उससे आपको जो भी अपडेशंस है वो मिलती रहेगी। धन्यवाद।